Welcome back on my channel Commerce with me आज इस वीडियो में आपको चैप्टर नबर सेकिंड बताऊंगी चैप्टर नबर सेकिंड की सेकंड वीडियो है इस से पहले वाली वीडियो में ने फस्स वीडियो में आपको समझा दिया कि principles क्या होते हैं और principles of management क्या होते हैं इसके features समझा दिये मैंने आपको इसके importance सब कुछ समझा दिये हैं जो भी important इस chapter में serial wise में आपको ये videos डा रहे हूं तो please confuse बिल्कुल मत हो ना playlist मिल जाएगी आपको class 12 के नाम से उसमें BAC का पूरा complete हो जाएगा तो principle of management होता है क्या है मैं आपको short में बता देती हूँ principle of management का मतलब होता है कि manager को help मिलती है इन principles के through decision लेने में जब कोई भी problem आजाए organization में वही principles of management होता है यह जो principles of management है ठीक है कि किस ने दिये थे यह दिये थे हैंडरी फ्यॉल ने दिये थे और इन्होंने बोला था कि 14 principles के through क्या कर सकते है manager decision ले सकता है organization के लिए आपको इतना clear हो गया ठीक है तो पहला है आपका division of work हैंडरी फ्यॉल ने पहले principle में बोला कि पहला principle यह है कि division of work कि work को क्या कर देना चाहिए बात देना चाहिए छोटे-छोटे small piece में बात देना चाहिए मतलब कि जो whole work should be divided into small task and assigned to person according to the capacity capability मतलब जो work है उसे इस तरीके से बात देना चाहिए कि उस काम को जो person कर रहा है उसकी capacity के according हो capability के according हो qualification मतलब उन्होंने जिस according qualification की है उसके according उसे work मिला हो और उसके experience की according उसे work मिला हो ऐसा work उसे देना चाहिए जिससे क्या होगा मतलब अगर आप ऐसा work उसे देंगे तो उससे क्या होगा उस person की उसका experience बढ़ेगा उसका motivation होगा और वो क्या हो जाएगा specialized हो जाएगा उस particular field में ठीक है एक example लेकी बताती हूँ में आपको जैसे finance department होता है और आपका purchase department sales department production department यह departments होते है अगर कोई person है जिसने आप marketing की है ठीक है उसने marketing की है तो उसको work इस type का देना चाहिए उसको work मार्केटिंग के field में देना चाहिए जिससे क्या होगा पहले से उसके पास क्या होगी qualification होगी उसको उसके पास experience होगा उस field में करने का ठीक है अगर उसको उस type का work दिया जाएगा उससे क्या होगा उसको जो specialized तो है उसके सासत और specialized हो जाता है और उसको अपना अपनी efficiency अच्छी तरह दिखाता है अपने work में ठीक है अगर उस marketing के बंदे को अगर आप दूसरे field में डाल देते हो finance की field में डाल देते हो जहां उसे कोई भी उसे पता नहीं है कि किस तरिके से deal करना है किस तरिके से finance का work करना है तो वो क्या होगा wastage होगा material का wastage होगा resources का तो इससे क्या होगा आपका wastage होगा और उसे time लग जाएगा वहाँ settle होने में तो henry field यहीं बोलते हैं कि आपको work को इस तरह के से बाहर देना चाहिए जिसमें जो एक्सपर्ट है उसका वही काम देना चाहिए इससे क्या होगा इससे देखो इसका positive effect ही आएगा कि proper utilization हो जाएगा resources का अच्छी तरह हो जाएगा resources का ठीक है क्योंकि wastage नहीं होगा second होगा minimum को कम से कम कोस्ट है कि उसे पहले से पता होगा कि किस तरह के से काम करना है ठीक है थर आता है it increase the efficiency of employees employees के efficiency बढ़ाता है क्योंकि अगर वो person अगर उसी काम को बार पर perform करेगा उसी काम को करता जाएगा और वो उसी field का है तो क्या होगा उसका उसके efficiency भी बढ़ जाएगी तो पहला आपको समझ में आ गया division of work second है आपका authority and responsibility मैंने हिंदी में लिग दिया authority का मतलब होता है ताकत और responsibility का मतलब होता है जिम्मेदारी ठीक है अब हैंडी फ्योंन ने बोला कि आपने work को बार दिया आपने चुटे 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 पार में बार दिया उसे उसका काम दे दिया अब आपकी यह authority बनती है आपके यह responsibility बनती है कि जिस person को आपने जो काम दिया है उसे कु उसे जिम्मेदारी नहीं दी तो उसका काम सही से नहीं हो पाएगा तो आप समझते हैं कि authority का मतलब होता है power to take decision कि जिसके पास power हो decision लेने की उसे क्या बोलते है authority बोलते है और responsibility यह होती है obligation to carry out and assign job जो भी काम दिया गया है उस काम को करना ही responsibility होता है at time पर मतलब उस time आगर ज job complete कर लेता है तो उसकी पूरी जिम्मेदारी complete हो जाती है responsibility complete हो जाती है तो फेंडिफियोली कहता है कि जब किसी को authority देते है तो उसके सासाथ उसे responsibility भी देनी चाहिए दोनों balance होकर चलना चाहिए अगर आप authority देते हो और responsibility नहीं देते हो तो उससे भी misuse होगा resources का अगर responsibility देती हो और authority नहीं देती हो तो उससे भी wastage ही होगा क्योंकि आपने responsibility देती कि आपको ये काम एक दिन में complete करना है एक दिन में one ton आपको produce करना है पर आपने उससे power नहीं दी कि आप कोई भी decision ले सकते हो उससे regarding यह पैंने ने कूछ ले सकते हैं लिए ऐसे कम बार नहीं हुआ इसा करोड़े सकते हैं किengo traụcर हुआ, पड़कर पची के उनके अपने पहुआ होस्ट करनेगी, फिर्टेप प्रोड्यक्शन्ही। पावर भी उनके पास होनी चाहिए जब आप उन्हें responsibility देती हो तो उन्हें कुछ power भी देनी चाहिए और दोनों में balance होना चाहिए देखते हैं देख्थे बेलेंस बेलेंस बेट्वी एंड रेस्पोंसिबिटी दोनों के बीच में क्या होना चाहिए balance होना चाहिए authority के बीच में और responsibility के बीच में he must be given some authority to do his work efficiently ठीक है उसे क्या दियाना चाहिए कुछ authority provide करनी चाहिए अपने job से related ठीक है granting authority without giving responsibility अगर आप authority दे देते हो भीना किसी responsibility के तो will create chances of misuse the power इससे क्या होगा वो अपना power का misuse करेगा और वो काम नहीं करेगा and not able to perform duty properly ठीक है वो अपना duty properly perform नहीं करेगा ठीक है अब इसका क्या effect आएगा वो इससे क्या होगा इसका negative effect क्या आएगा अगर आप ऐसा नहीं करते बराबर authority और responsibility नहीं देते हो तो क्या होता है misuse of authority मतलब जो उसे power गिये वो अपनी power का क्या करता है misuse करता है ठीक है build safeguards against the abuse or marginal power and manager give the power to fulfill their response sorry power to fulfill their duty उससे क्या होगा जो manager होगा वो अपना power use में लेता जाएगा और जो बाकी के जो employees है उनको क्या होगा उनका उनकी responsibility सही वक्त वे काम complete नहीं हो पाएगी तो handy funnel बोलता है कि जब आप authority देती हो तो उसके साथ कुछ responsibility भी देनी चाहिए है third point of handy funnel क्या बोलते है वो third point में ऐसे बोलता है कि आपको आपके organization में क्या होना चाहिए discipline होना चाहिए यह वाला topic में आपको जरी जरी समझां क्या होता है discipline का मतलब होता है कि जो भी आप organization में काम कर रहे और कोई persons काम कर तो organization में क्या होना चाहिए discipline होना चाहिए जिससे क्या होगा code of conduct होगा rules or regulations होनी चाहिए घुम्हें तोर्ड अचीघ होनी चाहिए चाही एड सुपीर विए एड़ल लेवल होगा सुपीर एंडेन्ट होना जाहिए प्लीयर होना चाहिए प्लीयर हो तो second consequences of violation कि इसका negative effect या होगा मतलब आप जब इसे नहीं करते हो तो इसका क्या होगा तो वेस्टीज होगा resources का अगर ऐसा discipline नहीं होगा अगर organization में तुस्से क्या होगा वेस्टीज होगा resources का काम में delay हो जाएगा disorder हो जाएगा confusion create हो जाएगा ठीक है मतलब किसको कौन सा काम देना है कौन किते काम पर करना discipline नहीं रहेगा तो ठीक है तो third point समझ मैं कि हैंड़ बोलता है कि discipline भी बहुत जारा important factor है आपका organization में four point में बोलता है unity of command unity of command मतलब जो भी organization में जो workers काम कर रहे है उन्हें जो order है उनको order कहां से मिलना चाहिए किसी एक boss से मिलना चाहिए वो एक से ज़दा boss से उन्हें order नहीं मिलना चाहिए मतलब जो एक boss है ठीक है एक ही boss क्या कर रहा है a person को क्या कर रहा है order दे रहा है b को भी वही दे रहा है c को भी वही दे रहा है ठीक है तो अगर इसकी जगे अगर दो boss हो जाते है ठीक है दो boss हो जाते है तो वो क्या वोलते है कि आपको इतने टन बनाने मतलब आपको 10 टन बनान तो वो क्या हो जाएगा, confusion create हो जाएगी workers के उपर, employees के उपर, कि किसका काम पहले करा जाए, किसका order पहले माना जाए, ठीक है, तो unit of command यही बोलता है, कि one boss होना चाहिए, और one क्या होना चाहिए, direction होना चाहिए, देखो, employees should receive order from one boss, कि employees को क्या होना चाहिए, जो भी order है, वो किस उसी order मिलता है, एक से जादा boss से, तो उससे क्या होगा, it creates confusion, मतलब confusion create हो जाएगा, I will not able to understand the whole order, और उस order को वो नहीं समझ पाएगे, कि पहले किसका करना चाहिए, ठीक है, must be executed first, मतलब जो order दिया गया है, boss A के थरू, boss B के थरू, इन दोनों में से सबसे पहले, किसका order आपक पहले complete करना चाहिए, तो इसका, क्या होगा है, confusion create हो जाता है, organization में, हैंटी फ्योल बोलता है, कि आपके पास एक boss होना चाहिए, और एक boss ही क्या होना चाहिए, order देना चाहिए, सब persons को, जिसे confusion create नहीं हो, इसका positive effect क्या होगा, जब आप इसे apply करते हो, no confusion in the mind of subordinate, subordinate जो काम क करने वाले हैं, उनके mind में confusion बिलकुल नहीं होगा, ego भी उनका clashes नहीं होगा, उनकी efficiency क्या होगी, increase होगी, जब भी आप positive effect लिखते हैं, उसके negative आप यहां लिख दिया करोगी, अगर आप इसे follow नहीं करते हो, unity of command को, अगर आप follow नहीं करते हो, तो क्या होगा, confusion होगा, of course, अगर दो boss से, two boss से क्या मिलेगा, आपको order मिलेगा, तो confusion create होगा, ego होगा, ठीक है, difficulty होगी, discipline maintain करने में, यह था, unity of direction, unity of direction में Henry Fjol क्या बोलते हैं, कि जो भी employees हैं, उनका goal दे देना चाहिए, मतलब जो भी head है, मतलब जो भी department है, जिसे finance department है, purchase department है, यह sales department है, उन सब का अलग क्या होना चाहिए, एक goal होना चाहिए, और उस goal के लिए ही सब employees को क्या करना चाहिए, काम करना चाहिए, जब employees के पास goal होगा, कि आपको इतना achieve करना है, तब वो क्या नहीं होंगे, डाइवर्ट नहीं होंगे, वो एक ही direction में क्या करते रहेंगे, काम करते रहेंगे, एक ही direction यह सब्सक्राइब करते रहेंगे जैसे उन्हें जो काम करना वह वैसे करेंगे इसमें इसमें बताया गया है कि वह पता नहीं होगा one plan होना चाहिए? ठीक है? समझ में आगया employees को भी उस head का क्या पता होना चाहिए? प्लेइन पता होना चाहिए? तो according to this principle having common goal क्या होना चाहिए? common goal होना चाहिए? must have one head, उसमें क्या होना चाहिए? एक head होना चाहिए? और एक plan होना चाहिए? मतलब आपको इतना finance कहां से arrange करना है तो यह क्या हो गए आपका arrange करना हो गया तो one head one plane इससे क्या होगा इससे होगा unity of action आएगी एक साथ मिलकर काम किया जाएगा and coordination होगा organization में समझ में आगए आपको अब जब आप handy firm बोलते हैं कि अगर आप unity of direction वाला आप क्या करते हो follow करते हो इस principle को तो इससे क्या होगा achievement होगा किसका organization का organization goal को easily क्या किया जा सकता है achieve किया जा सकता है पर जो second collective effect क्या होगा efforts of all the employees get unified और जो भी employees की, जो भी effort है उन्हें भी क्या कीया जा सकता है unified किया जा सकता है consequences of violation मतलब अगर आप इन principles को follow नहीं करते हो तो आपके साथ क्या हो सकता आपके organization lack of coordination आ जाएगा छीक है कमी आ जाएगी coordination की wastage का material होगा sorry wastage of resources resources का wastage हो जाएगा और difficulty आ जाएगी गोल को achieve करने में I hope आपको समझ में आ गया होगा 6 point समझते subordination of individual interest to general interest मतलब जो भी subordinates है है ना उन subordinates में क्या होना चीए कि इन सब का जो भी interest है employees का employees के interest को एक single employees के interest को और group में जो employees है उनके interest को match करना चीए और सबसे ज़्यादे importance उसे देना चीए जो ज़्यादा person वो गोल चाहते है मतलब अगर आपके पास five percent से एक percent बोरा है कि इस बार sale इतनी होनी चाहिए ठीक है तो तीन बोरे की sale इतनी होनी चाहिए दो बोरे की नई sale इतनी नहीं होनी चाहिए तो subordination of individual interest में क्या बता गए है जो भी जिसकी ज़्यादा majority हो उसका decision पहले है आपको मानना चाहिए उसके इंटरस्ट पे ज़्यादा काम करना चाहिए ठीक है क्या है बहुत ज़्यादा इंटरस्ट के इंटरस्ट का भी इंटरस्ट के इंटरस्ट से ज़्यादा या एंप्लोई से इंटरस्ट से ज़्यादा सबसे ज़्यादा इंटरस्ट होना चाहिए कि मतलब ऑर्गनाइजिशन क्या चाहते है पूरे लोग क्या चाहते है उसे ज़्यादा priority देना चाहिए more than the interest of individual एक single employees से ज़्यादा ठीक है अगर आप इसे follow करते हो इस principle को follow करते हो तो क्या होगा इसका positive effect इसका positive effect यह होगा कि आपको जो goal है organization वो achieve हो जाएगा और coordination भी रहेगा individual में भी और organization goal में भी आपके organization में उसमें उन्हें क्या होना चाहिए उन्हें fair wages मिलनी चाहिए according to their work जैसे अगर कोई person आपकी company में आता है किसी भी पोस्ट के लिए तो आपको उससे पूछना चाहिए या आप कितनी salary expect करें और जैसे आप उसने बताया 10,000 रुपीज तो 10,000 रुपीज से जदा उसे pay करना चाहिए क्योंकि इससे क्या होगा वो क्या होगे motivate होंगे और वो अच्छा काम करेंगे अगर आप उससे कम दोगी तो उससे क्या होगा वो काम तो करेगा पर अच्छी capacity से नहीं कर पाएगा जितना वो आप उसे 11,000 रुपीज दोगे तब कर पाओगे तो हेंडी फैर मोलते है कि उन्हें क्या करना चाहिए उनके वर्क एकोर्डिंग फियर वेजिस एंड सेलरी देना चाहिए अगर आप फियर वेजिस सेलरी डिटर्माइन कर सकते हो अकोर्डिंग देर कैपेसिटी जैसे financial capacity of the concern अगर आपके organization अच्छा कमाती है तो आप दे सक ठीक है अगर वेजिस एसा नहीं होना चाहिए कि आप वेजिस दे रहे हो वर्क एक्ट के लिए उतनी तो आपको देनी ही चाहिए अगर आपके concern अच्छी है तो उससे ज्यादा भी दे सकते हो पर मिनीमम जो वेजिस सेट की अथनी तो देनी ही चाहिए एक organization को वर्कर्स के ठीक है थर्ड पॉइंट दे वेजिस से एली पेड़ बाइड़ गॉंपीटीटर जो भी ओंपीटीटर से आपके market में उनसे अच्छी आपको क्या देना चीह उन्हें वेजिस से आप उन पॉंपीटीटर को भी बीट कर सकते हो इसली जब वो आपके workers और employees अच्छे होंगे तो आई होब आपको रेमुरेशन ओफ पर से समझ में आ गया होगा फर्स्ट टू सैवन मैंने आपको फाइंडरी फ्योल के पिंसिपल समझा दिये है और नेक्स वीडियो में आपको 8 से 14 तक आपको मैं इन पिंसिपल समझाओंगी आई होब आपको वीडियो अच्छी लग झाल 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 झाल